भारत ने Abhyas के लगातार छह विकास परीक्षणों का सफलतापूर्वक परीक्षण किया। जानिए मुख्य बातें। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ ने एकीकृत परीक्षण रेंज आईटीआर चांदीपुर, ओडिशा से बेहतर बूस्टर कॉन्फ़िगरेशन के साथ high speed expendable aerial target HEAT Abhyas के लगातार छह विकास परीक्षणों को सफलतापूर्वक पूरा किया है। अभ्यास एक उच्च गति के खर्च योग्य हवाई लक्ष्य हीट है, जिसे एडी में विकसित किया जा रहा है। यह हथियार प्रणालियों के अभ्यास के लिए एक वास्तविक खतरे की स्थिति प्रदान करता है। अभ्यास को एडी में विकासाधीन एक ऑटो पायलट की मदद से स्वायत्त उड़ान के लिए डिजाइन किया गया है। अभ्यास में आरसीएस, दृश्य और आईआर वृद्धि प्रणाली शामिल हैं, जो हथियार अभ्यास के लिए आवश्यक हैं। अभ्यास का सफलतापूर्वक उड़ान परीक्षण 13 मई 2019 को किया गया था। सफलतापूर्वक 10 विकास परीक्षण पूरे किए। एक बयान में कहा गया है कि Abhyas ने प्रणाली की विश्वसनीयता को प्रदर्शित करते हुए 10 विकास परीक्षणों को सफलतापूर्वक पूरा कर लिया है। ये परीक्षण उन्नत राडार, क्रॉस सेक्शन, दृश्य और अवरक्त संवर्धन प्रणालियों के साथ किए गए। परीक्षणों के दौरान बूस्टर की सुरक्षित रिलीज, लॉन्चर क्लियरेंस और धीरज प्रदर्शन को कवर करने वाले विभिन्न मिशन उद्देश्यों को सफलतापूर्वक मान्य किया गया था। 30 मिनट के अंतराल के भीतर दो लॉन्च बैक टू बैक आयोजित किए गए, जिसमें एम के साथ ऑपरेशन में आसानी का प्रदर्शन किया गया। बयान में कहा गया है कि सेवाओं के प्रतिनिधि उड़ान परीक्षणों के गवाह बने। डीआरडीओ द्वारा डिजाइन किया गया अभ्यास, जिसे बेंगलुरु में डीआरडीओ के एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एस्टेब्लिशमेंट द्वारा डिजाइन किया गया है और हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड और लार्सन एंड टूब्रो द्वारा विकसित किया गया है, हथियार प्रणालियों के अभ्यास के लिए एक वास्तविक खतरे की स्थिति प्रदान करता है। यह स्वदेशी प्रणाली स्वायत्त उड़ान के लिए एक ऑटो पायलट की मदद से डिजाइन की गई है, जिसमें विमान एकीकरण, प्री फ्लाइट चेक और स्वायत्त उड़ान के लिए लैपटॉप आधारित ग्राउंड कंट्रोल सिस्टम शामिल है। इसमें उड़ान के दौरान डेटा रिकॉर्ड करने की सुविधा भी है, ताकि उड़ान के बाद विश्लेषण किया जा सके। बूस्टर को एडवांस्ड सिस्टम्स लेबोरेटरी द्वारा डिजाइन किया गया है और नेविगेशन सिस्टम को रिसर्च सेंटर इमारत द्वारा विकसित किया गया है। पहचानी गई उत्पादन एजेंसियों के साथ अभ्यास अब उत्पादन के लिए तैयार है। दोस्तों, ऐसी और भी जानकारी सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके बताएं आपको वीडियो कैसी लगी। धन्यवाद।